hello friend, कैसे हैं आप लोग? आप सभी को BHARTI के चैनल पर स्वागत है। तो आज की video में आप सीखिएगा फ्रेंड गिरते हुए shoulder को रोकना। आप किस तरह से blouse की cutting करिएगा जो आपकी shoulder नहीं गिरेगी, क्योंकि फ्रेंड आजकल की बड़ी समस्या होती है, blouse तो अच्छी तैयार होती है लेकिन उसकी shoulder गिरने लगते वो भी तब जब आप जो है बहुत बड़ी नेक का cutting कर लेते हैं, जैसे कि ग्यारह इंच बारह इंच तभी। तो आज आज वही समस्या का हम हल इस video में लाए हैं। अगर यदि आप जिस तरह से हम बताते हैं उस तरह से cutting करिएगा तो आपकी shoulder कभी नहीं गिरेगी और अपने मन के मुताबिक आप बैक साइड में नेक cutting कर सकते हैं। तो आज इस video में बता रहे हैं फ्रेंड, ये जो है चालीस की blouse है, लंबाई इसकी पंद्रह इंच है तो और इसकी जो है कमर जो है छत्तीस इंच है। तो इतना चीज़ समझ लिए फ्रेंड। तो अब इसको किस तरह cutting करेंगे तो video को बिना बढ़ाए एक एक चीज़ देखिए तो आपकी blouse जो है जिस तरह से हम बता रहे हैं cutting करिएगा तो आपकी shoulder नहीं गिरेगी। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड, यहाँ से सबसे पहले हम shoulder ले रहे हैं, shoulder यहाँ से साढ़े पाँच इंच ले रहे हैं। तो एक एक चीज़ फ्रेंड समझिए, एक पूरा ध्यान से देखिए कैसे कर रहे हैं, ले रहे हैं। तो यहाँ से नीचे भी फ्रेंड हम साढ़े पाँच इंच लिए, तो ये ऊपर मेरी shoulder साढ़े पाँच इंच और यहाँ से armhole भी साढ़े पाँच इंच हो गई है। तो ये दो चीज़ साढ़े पाँच इंच और ये और तीसरी भी हम साढ़े पाँच इंच, तो वो क्या ले रहे हैं वो देखिए। तो क्योंकि फ्रेंड एक एक चीज़ यदि आप इम्पोर्टेंट है blouse में अगर ध्यान से देखते हैं तो आपकी shoulder नहीं गिरेगी। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड, अब जो है यहाँ से भी हम साढ़े पाँच इंच लेते थे, जहाँ पर मेरी निशान गई है वहाँ पर हम क्या करेंगे तो ये जो है लाइन को पूरी मिला देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हर सभी साइड से साढ़े पाँच इंच, देखिए shoulder साढ़े पाँच इंच, नीचे भी साढ़े पाँच इंच और armhole भी साढ़े पाँच इंच हो गई है। तो ये सारी चीज़ चेक कर, ये देखिए सारे चीज़ हो गई है। तो ये छोटी छोटी चीज़ यदि आप blouse पे ध्यान देते हैं तो आपकी shoulder नहीं उतरेगी। तो चेस्ट सबसे पहले हम ले रहे हैं फ्रेंड, तो यहाँ से चेस्ट जो है हम दस इंच पे ले रहे हैं। चालीस का जो चौथा भाग का एक भाग है दस इंच होती है, तो दस पे ले लिए। दो इंच जो है फ्रेंड साइड से मार्जिन के लिए लिए हैं। अब लंबाई है पंद्रह इंच, पंद्रह इंच पे हम एक निशान लगे लगाते हैं और दो इंच जो है नीचे से हम नीचे में भी मार्जिन रख लेते हैं। तो ये भी मेरी हो गई। तो ये सारी चीज़ हो गई फ्रेंड। यहाँ से अब हम कमर लेते हैं, कमर नौ पे लेते हैं, तो नौ पे एक निशान लगेंगे लगा देंगे और एक इंच जो है हम डॉट के लिए लेंगे और डेढ़ इंच जो है मार्जिन के लिए लेंगे।
तो ये इतना चीज़ हो गई फ्रेंड। तो अब यहाँ पे मार्जिन के निशान मार्जिन पे लगाएंगे और फिटिंग का निशान फिटिंग पे लगाएंगे। तो ये ब्लाउज की है लगभग सेफ आ गई है मेरे पास। ये सारी निशान को एक साथ मिला देते हैं और ये करेंगे। और इसके बाद जो है फ्रेंड हम अभी आर्म होल में गोलाई देंगे। तो जैसे सभी ब्लाउज में देते हैं सवा इंच पे हम यहाँ पे गोलाई ले लिए। तो ये गोलाई कैसे लेते हैं, क्या करते हैं, उसे video डाले हुए हैं और फिर एक video हम क्लियर रूप से बताएंगे, तो वो भी video आप लोग देखिएगा। तो आर्म होल में झोल नहीं आएगी, किस तरह से कैसे cutting करिएगा, किस तरह लीजिए, नीचे से क्यों लिए, ये सारी चीज़ बताएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड मेरी जो है हो गई सारी चीज़। अब मेन जो है फोकस आज की video में है shoulder और नेक पे। जैसे बारह इंच लिए, ग्यारह इंच लिए, दस इंच लिए, तो क्या करेंगे। तो अभी तो फ्रेंड हम साढ़े पाँच इंच पे shoulder लिए हैं। तो ये जो है फ्रेंड आप जो है इस नियम से आप चौंतीस से लेकर के आप जो है चौवालीस इंच तक blouse का इस तरह से cutting karte Hain तो आपकी जो है shoulder नहीं उतरेगी। तो जिस तरह से लिए हैं सारी चीज़ उस तरह, लेकिन नेक का cutting किस तरह से करेंगे, वहाँ पे क्या परिवर्तन करेंगे, यदि उस तभी हमको shoulder में कुछ परिवर्तन होगी अभी, तो वो क्या कर रहे हैं। देखिए ये वैसे जो है बिना डोरी वाली है तो दो इंच पे हम इसका नेक की चौड़ाई, यदि आपकी डोरी वाली है तो आप सवा दो इंच पे भी ले सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड सबसे पहले जो है जो हम नेक की लंबाई दस इंच पे लिए हैं, तो ये जो है दस इंच पे ऊपर में दो इंच और नीचे में दस इंच। तो फिर इस बात को समझे, दो यदि बिना डोरी का बना रहे हैं आप तो दस दो इंच से एक सूता कम ही लीजिएगा, लेकिन आप ज़्यादा मत लीजिएगा, नहीं तो आपकी shoulder उतरेगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ऊपर में तो दो लिए, नीचे यदि आप जितना फैला हुआ गला चौड़ाई पहनना चाहते हैं ले सकते हैं। तो जैसे नीचे में अभी तीन इंच पे लिए हैं और ये जो है दो इंच ऊपर में लिए। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा फ्रेंड, ऊपर में दो इंच से एक सूता कम हो जाए कि ज़्यादा नहीं हो तो आपकी shoulder नहीं उतरेगी। तो ये देखिए फ्रेंड ये हो गई है। तो फिर यहाँ पे यदि डोरी वाली बनाते फिर अभी समझा रहे हैं, तो आप जो है जो है बढ़ा सकते हैं, सवा दो भी ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड, तो यही यहाँ पे अब नीचे में हम एक इंच और बढ़ा रहे हैं। जैसे ये दस पे पहले निशान लगाएं और ये दूसरी जो है एक ग्यारह इंच पे हो गई, एक इंच हम बढ़ा दिए। तो क्या करेंगे अब परिवर्तन shoulder में, वो हम आगे बताएंगे। यहाँ देखिए फिर हम एक और निशान लिए हैं जो कि बारह इंच, ये जो लास्ट वाली निशान है वो बारह इंच पे चली गई फ्रेंड। तो बारह इंच पे नेक तैयार। तो ये सबसे पहली दस पे हुई, उसके बाद जो है फ्रेंड है ग्यारह पे हुई, उसके बाद जो है बारह पे है। तो नीचे में कुछ नहीं परिवर्तन करनी है और ऊपर में भी कुछ नहीं करनी है, सिर्फ shoulder के पास करनी है। तो क्या करनी है, उस चीज़ को आप समझिए। तो यदि आप 10 इंच पे cutting कर रहे हैं तो जिस तरह से है उसी तरह का कोई परिवर्तन नहीं करिएगा। और जैसे ही आप जो है 11 पे करिएगा तो एक सूता आप साढ़े पाँच इंच में कम कर दीजिएगा सोल्डर को, और गोलाई जिस तरह से उसको मिला दीजिएगा। तो ये कट ग्यारह का लेते हैं तो इस तरह से cutting करें। यदि फ्रेंड आप 12 इंच पे कर रहे हैं तो आप सीधा यहाँ से पाँच इंच पे shoulder लीजिएगा, क्योंकि जब cutting होती है और नीचे पीछे बैक साइड में गला बड़ी होती है तो फैलने लगती है shoulder, इसीलिए वो उतर जाती है। ये देखिए सा अभी हम जैसे बारह पे लेंगे, बारह बारह की जो है नेक तैयार होगी तो हम पाँच इंच पे सीधा जा कर के ले लिए। तो shoulder में परिवर्तन किए, बाकी कुछ नहीं परिवर्तन किए फ्रेंड। तो इस चीज़ को आप समझिए। तो दस इंच पे जिस तरह से हम लिए हैं उसी तरह आप cutting करिए, लेकिन जैसे ग्यारह पे लिए बारह पे लिए तो आप shoulder में थोड़ा थोड़ा कम करते गए। तो फ्रेंड इस तरह से आप एक ब्लाउज ज़रूर तैयार करिए और पहनिए, देखिएगा आपकी फिटिंग कितनी अच्छी तरह से आती है और आपकी shoulder कभी नहीं गिरेगी। तो यहाँ पे गोलाई सही से ले लिए यहाँ, क्योंकि फ्रेंड अभी हमको 10 इंच पे इस ब्लाउज की नेक की cutting करनी है। यदि आप ग्यारह और बारह पे लीजिएगा तो आप जो है ऊपर shoulder में जो परिवर्तन हम किए हैं, जो कम किए हैं, वही करिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड मेरी हो गई है, बैक साइड की सभी निशान लग गई है। अब सिर्फ यहाँ से cutting होगी। तो देखिए यही मेन आज का जो video का था मेन मकसद था यही था। तो हम दोनों पार्ट को अभी अलग करेंगे फ्रेंड, और जो है बैक साइड की जो है नेक की cutting करेंगे, आर्म होल का cutting करेंगे, ये सारी चीज़ करेंगे। तो ये देखिए मेरी हो गई है। तो आप जो है इस तरह से ब्लाउज का cutting करिए, फिर देखिए ब्लाउज कितनी फिटिंग के साथ बनती है। तो पहले हम फ्रेंड यहाँ से आर्म होल का cutting करके और फिर पार्ट का पार्ट को अलग करते हैं, फिर बैक साइड की नेक की cutting करते हैं। तो फ्रेंड जब तक video देखते हैं video को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, और चैनल पे जो मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि जो भी video हम डालें वो तुरंत आप लोगों के पास तुरंत पहुंच जाए। तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ से मेरी ये जो है साढ़े पाँच इंच पर आर्म होल का cutting करेंगे, यानी shoulder साढ़े पाँच इंच पे लिए हैं तो वो जैसे फर्स्ट बार सारी चीज़ें ले उसी पे हम cutting करेंगे। यदि हम ग्यारह बारह पे लेते तो फिर हम आगे से cutting करते। तो ये आज की जो है मेन चीज़ हो गई है मेरी। अब यहाँ से cutting करेंगे तो हमको देखिए फ्रेंड, तो हमको लग रहा है फ्रेंड जो आज आपको सारी चीज़ समझ में आ गई होगी, और आप इस तरह से cutting करते हैं तो आपकी shoulder कभी नहीं गिरेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, ये जितनी निशान लिए थे तो वो सारी निशान को कट करके हटा दिए, तो उधर जो है हटा दिए फ्रेंड। अब ये पार्ट को हम अलग करेंगे, तो पार्ट जो है बैक साइड को अलग करेंगे और फ्रंट को अलग करके फिर सारी cutting करेंगे। तो देखिए फ्रेंड, ये यहाँ से हम जो है फ्रंट पार्ट को अलग करते हैं और बैक पार्ट पे जो है दस इंच पे नेक की cutting करेंगे। तो देखे होंगे, देखिए फ्रेंड आप साढ़े पाँच इंच पे ये सारी चीज़ें हो गई है, shoulder में भी कोई परिवर्तन नहीं किए हैं। तो आप भी इस तरह से दस इंच पे यदि आप अपना नेक रखते हैं तो इसी तरह से cutting करिए, देखिएगा आपकी shoulder नहीं गिरेगी। तो फ्रेंड ये मेरी shoulder की cutting और नेक की cutting हो गई है। तो फ्रेंड आशा करते हैं आज की video आप लोग को समझ में आ गई होगी और आप लोग इस तरह से ज़रूर cutting करिएगा। तो फिर समझ लिए जो भी करनी है shoulder परिवर्तन करिए। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, फिर, फिर मिलेंगे नेक्स्ट video पे। धन्यवाद।